गुड मॉर्निंग यूटूब चनल योगद अकैडमी पर आप सभी बच्चों का स्वागत है तो बच्चों आज हम आपको नंबर सिस्टम जो क्या आपका चल रहा है ना संख्यापत्ति उसके अंदर बहुत ही मौस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक रिमेंडर थ्योरम सेस्फल पर Hemet को इगनोर कर देते हैं और ज्यादतर बच्चे इसको टोपीक को जो हैं बहुत कठिन समझते हैं लेकिन बच्यों आज हम आपके एस हिसमें इस टोफिक को बहुत ईसान कर देंगे क्यों कि पहले हम आपको इसका बेसिक ऑधाएंगी किसी बए किसी बी टोपिक कि इस से फ्ल में रेमेंडर थौरम तो बच्चों सबसे पहले बेसिक से स्टाठ करते हैं और बेसिक से स्टाठ करके हाई लेविल तक पहुचेंगे सबसे पहले हम एक छोटा छय चीन कंप ले ले लेते हैं सिंपल एक जांफल जैसे की सेवन डिवाइड घ्यक्स तो सब से पहले बच्चों ये समझेगे healthy homicide को टीन से डिवाइड करना है और इसके अंदर सेशफल को बताना है सेशफल कितना होगा तो जन्रली बच्चों हम भाग दो परकार से करते ही दो परकार से डिवाइड करते हैं चलिए तीन सेवाग देते हैं साथ को दीदनी हुआ चें कितना reminder हुआ रिमाइंडर हुआ बच्चों आपका एक एक बचा इसी प्रकार से भाग बच्चों हम एक ओर टाइप से सकते हैं देखिए 7 को हमने भाग दिया 3 से ही तो हम 3 तिया 9 पर भी टेबल चला सकते हैं लेकिन reminder जब हमारा यहां बचेगा तो minus का होगा निगेटिव रिमेंडर ठीक है न यह आपका होता है पॉजिटिव रिमाइंडर और यह होता है बच्चो निगेटिव रिमेंडर ठीक है दोनों रिमेंडर को हम यूज कर सकते हैं अपने क्वेस्चन में अपनी सुविधा के अनुसार हम दोनों रिमेंडर को यूज कर सकते है बच्चो आपने एक बात को इस पेसली माइंड में सेट करना होगा कि जब हम फाइनली आंसर देंगे तो हमें केवल और केवल आंसर पोजिटिव रिमेंडर में ही देना होता है पलस का जो सेसफल होता है हमारा फाइनली आंसर उसमें ही होना चाहिए ठीक है लेकिन अपनी सुविधा के लिए अपनी कैलकुलेशन को और आसान करने के लिए हम इसको या इसको किसी को भी उज़ कर सकते हैं पोजिटिव वाले को यूज़ कर सकते हैं निगेटिव वाले को भी उज़ कर सकते हैं चली देख लेते हैं निगेटिव और पोजिटिव का ये क्या फंड़ा होता है इसको जरा इसपस्ट कर लेते हैं देखे साथ बटे तीन इसी एक्जामपल को दोबारा समझते हैं साथ बटे तीन एक्जाम्पल हमारा है साथ बटे तीन देखे डारेक्टली बताते हैं जब हम साथ को तीन से डिवाइड करते हैं तो सबसे पहली बात बच्चो बेसिकली क्या करते हैं जो हमारी संख्या है हमारी मेन संख्या क्या है बच्चो सेविन है सेविन को हमें डिवाइड करना है 3 से तो हमें क्या देखना है सेविन के हमें बिलकुल नजदीक में सेविन के हमें नजदीक में जाना है इस परकार से टेबिल चलाना है हमें 3 का कि इसके बिलकुल नजदीक में पहुचा जाए इसके बिलकुल नजदीक में पहुचा जाए अ कि अब तिर्इस होने वाली साथ से नीचे वाली हम संख्या देखते हैं तो च énक होती है कितनी होती है बच्चो चैने होती है ठीक जेथे ये संख्या मारी कितनी ज़्याद है पलस वन ज़्याद है तो यह पल tips वर नी हमारा remainder रुवा ठिक है negative remainder की बात कर लेते हैं 3 से यह उपर जाते हैं तीन से उपर वाली संख्या 3 से ठीवाईड हो जाए नाइन थी या नो लेकिन से संख्या हमारी कितने संख्या वो कितनी कम है बच्चो दो कम है तो यह माइनस दो को हमारा reminder वा लेकिन यह reminder किशि anybody को कोन सा reminder बच्चो निगेटीम वाल cattle ठीक है और जब हमें साथ वट्टे दिन को करना है और सेश्फल बताना है यदि हम करते है तो हमें तो ansar हमने पहले कह दिया एंसर तो हमें अमेंशा positive remainder में ही देना होता है ठीक है finally answer तो पलस वाला ही होगा तो कैसे निकालते हैं देखिए जो भी अमारा negative remainder होगा उसको हम डारेक्ट अपने भाजक से less करकी अपना answer निकाल लेते हैं देखिए answer अमारा वही है answer अमारा आप पलस वन ही आएगा पलस वन है पलस वन ही आएगा यूज आप चाहे negative remainder कर लो जए positive remainder कर लो पलस वाले से इस पलको यह negative वाले माइनस वाले सेस्पल को किसी को भी आप यूज कर सकते हैं ठीक है एक question और देख लेते हैं एक्जामपल है देखी जैसे असी और बटा नो बच्चों हमारे सामने एक्जामपल है असी बटा नो असी को को हमें 9 से डिवाइड करना है और हमें सेसफल को निकालना है हमें रिमाइंडर चाहिए इसमें रिमाइंडर चाहिए ठीक है इसमें रिमाइंडर चाहिए पहले बेसिक हम पढ़ रहे हैं पहले बेसिक तो को हमें भाग देना है इसको सोल करना रिमाइंडर को हमें पता करना है चलिए देखिए हमें 80 के नजदीक में जाना है डिवाइड करते हुए तो का टेबिल इस प्रकाल से हम पढ़ेंगे जो हम 80 के बिलकुन नजदिक आ जाए 80 के नजदिक अब 9 नम क्यासी यदि हम नजदिक जाते हैं 9 नम क्यासी तो क्यासी पर चले जाते हैं लेकिन क्यासी तो हमारे से उपर हो गया तो हमारी जो में संख्या है क्यासी से है minus one एक कम है और यदि हम इससे पीछे की और जाते हैं तो 982 हुआ और 72 से हमारी ये संख्या कितनी जाद है पलस आड़ जाद है तो अगर हमें डारेक्ट अपना सेस्पल बताना है तो सेस्पल तो हमारा पलस का अठ हो गया अंसर तो हमार यही पर आ गया लेकिन यदि आपने निगेटी रिमेंडर से अपना आंसर देना है तो निगेटी रिमेंडर ध्यान दीजे कितना है minus one और हमने कहा है निगेटी रिमेंडर को आप अपने भाजक से लैस करके तब आनसर देते हैं नो में से गटाएंगे वन और तब आपका अंसर रहेगा आठ तो यह आपका बच्चो अंसर हुआ ठीक है इसी परकार से चलते हैं एक दोर एक्जामपल प्यारदारित कर लेते हैं जिससे यह स्पष्ट हो जाएगा कि बेसिकली रिमाइंडर में हम जो पोजिटिव और निग गए इविन अपोवनेट साथको आठ से डिवाइड करना करना है और इस में हमें रिमाइंडर को बताना है की रिमाइंडर अमारा कितना होगा बच्चोंचों अब तक मिसम हigent लें कि जो हमारी उपर वाली संभ्या यह जिसको हम ने भाग देना था वह ज्यादें ठी बड़ गड़ी हो गई ऐसे केस में क्या करेंगे ऐसे केस में क्या करना है ऐसे केस में देखिए साथ बटे आठ साथ को आठ से डिवाइड करना है तो हमें तो आमें तो फाइनली आंसर देना होता है पलस वाले रिमाइंडर में तो क्या करेंगे आठ में से इसको लैस करेंगे और यह पलस का रिमाइंडर हमारा साथ हो गया ठीक है यदि आप नेगेटिव रिमाइंडर को यूज करते हैं तो यह परकिरिया आपने यूज करनी होगी इस चार नहीं है तीन नहीं है दो नहीं है एक नहीं है लेकिन जीरो है जीरो तो एक ऐसी संख्या है मेरे बच्चों किसी भी संख्याजी डिवाइड हो जाती है जीरो ही एक ऐसी संख्या है सभी संख्याओं में जीरो ही एक ऐसी संख्या है जो एक्जेक्ट किसी भी संख्याजी दिवाइड हो जाती है तो यदि हम जीरो लेते हैं तो जब आठ जीरो को हम आठ से डिवाइड करेंगे तो से इस फल में कितना आएगा भाग फल हमारा जीरो आगा तो यहां जीरो होगा तो जीरो से हमारी संख्या कितनी बड़ी है जीरो से हमारे कितने बड़ी संख्या है पलस साथ है तो हम कहेंगे कि हमारा जो रिमाइंडर है वो पलस साथ आया है ठीक है न यहां से भी आप कर सकते हैं डारेक्ट और देखिए हमने पहले ही कहा है निगेटिव और पॉजिटिव रिमेंडर को अपनी सुष्धा के अनुसा और हमारे कैलकुलेसन आसान होनी चाहिए बस किसी को भी उज़ कर सकते हैं माइनस वाले को भी पलस वाले को भी बस इस बात का ध्यान रहे कि जो फाइनली आंसर होगा वो हमेशा पोजिटिव रिमेंडर में ही दिया जाता है क्योंकि मेरे बच्चों कि जो बुके होती हैं या एक्जाम में जो क्वेस्चन होते हैं वे हमेशा पोजिटिव रिमेंडर पर आधारिती ही बनते हैं इस बात को अमेशा याद रखो आप ठीक है तो कुछ और क्वेस्चन देख लेते हैं देखिए आपने डिविजिबलीटी रूल्स भली बाती पढ़े हैं हमारी पिछले क मैं संख्या ले लेता हूं 20 21 22 23 चलिए संख्या मैंने बना लिकोई और मुझे भाग करना है संख्या को पहले मुझे भाग करना है तू से और मुझे इसमें reminder ग्यात करना है फिर मुझे भाग करना है बच्चो चार से फिर मुझे भाग करना है आठ से और फिर मुझे भाग करना है 16 से अब मुझे इनमें reminder चाहिए तो 248 ठीक है ना इनके divisibility rules आप हमारी पिछली कलास में अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं 16 का भी ऐसा ही होता है मैं बताऊंगा आज आपको चलिए तो के रूल के लिए पहले बात करते हैं तो की तो के रूल के लिए बच्चो आप भली बाती परिचित हैं कि लास्ट डिजिट को ही हम भाग देते हैं लास्ट डिजिट हमारा है तो 0 हो या फिर 2 से कटने वाली को कितना रिमाइंडर आएगा वन आएगा ठीक है इसी परकार से फोर की बात करते हैं फोर के लिए याद कीजिए लास्ट के टू डिजिट हमें लेने होते हैं लास्ट के टू डिजिट आप लीजिए 23 23 को जब आप 4 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर में कितना आएग जचते हैं बच्छो 223 कितने होते हैं 223 अब 223 को जब हम 223 को जब हम आठ से डिवाइड करेंगे तो चलिए करते हैं आठ से डिवाइड आठ दुनी सोले हुआ इसी परकार से शोले के लिए रूल को देख लिए और देखना है चार डिजिट को देखना है चार डिजिट को भाग देते एं टू टू टू-टू-टू-3 को जब हम सो्वेसे बाग देते हैं बच्चो ठीके तो रिमाइंडर हमारा बचेगा करेंगे तो यहाँ पर हमारा रिमाइंडर बचेगा 15 कितना रिमाइंडर बचेगा 15 रिमाइंडर होगा ठीक है तो यह तो चलो कुछ basic question थे कुछ basic concept आपने सीखे हैं की positive remainder कैसे निकलता है negative कैसे निकलता है और negative remainder को हम यूज कैसे करते हैं अपने क्वेश्चनों में अपनी कैलकुलिसन को आसान करने के लिए ठीक है यह टॉपिक आपको किलियर हुआ निगेटीब पोजिटी वाला बच्चो किलियर हुआ अब इसी पर डिपेंड कुछ क्वेस्टन आपके सामने पुट अप किये गए वच्चो देखिये कुछ वाले क्वेस्टन थोड़े कठिन भी बताते हैं आपको कि सेसफल कैसे निकलता है बहुती आसान तरीके से बता और आज के इस टोपिक में सेस्पल पर में बहुत ही आसान हो जाएगे आपके लिए देखे ज़रा देखते रहे हैं क्वेश्चन देखे आपके सामने क्वेश्चन नमबर यहां फर्स्ट है आपका क्वेश्चन नमबर चुहत्तर मल्टिपलाई 26 और इसको 11 से डिवाइड कर और इसमें हमें रिमाइइंडर बताना है कि रिमाइंडर कितना होगा पहले ख्श्टन आपका क्योंस्ट ना के सामने कि hesitate गुश्ट्ट्र गुणा 26 और इसको 11 डिवाइड करना है तो देखे क्या करते बिचत्र इसको विस्तार से बता दो हूं आपको कंसेft कि रहेगा पिर पलस भी हो सकता है ठीक है ना देखो यहां पलस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है मुल्टीप्लाइब सकता है तैंसन वाट नहीं जो पीछ में चिन होगा उसी के अनुसारम को कर लेते हैं नो टेंजन बच्चों देखिए यह 26 और बटे 11 दोनों को मैंने अलग-अलग भाग दे दिया है देखिए जब हम 11 से बच्चों उसको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने में हम क्या देखते हैं डिवाइड करने में हम यह देखते हैं कि हम 11 का टेविल इस परकार से चलाएं कि हम इस संख्या के बिलकुल नजदीक में पहुचें ऐसा ही तो करते हैं बाग ऐसा ही तो बाग करते चाहे नीचे आना पड़े टेंसन वाले कोई बात नहीं है चाहे निगेटिव रिमाइंडर निकले चाहे पोजिटिव रिमाइंडर निकले ठीक है नहीं तो बाद में हम एड़ेस्ट कर लेते हैं आप अपनी सुविधा देखिए कि आपकी कैलकुलेशन किस से आसान हो रही है देखे 11.66 यदि मैं 66 चलाता हूं तो 66 से 84 बहुत दूर पड़ती है और यदि मैं 11.77 लेता हूं तो 77 की संख्या बहुत नजदीक है उपर चले गए हम लेकिन नो प्रोलम ठीक है ना तो 11.77 तो 77 से हमारी संख्या कितनी कम है बच्चो तीन कम है तो यह नहीं कि माइनस 3 हमार रेमेंडर हो यहां से इसी परकार यहां देखिए 11.22 और 11.33 यदि हम 33 पर जाएं उपर की और जाएं तो बहुत दूर चले जाएंगे लेकिन 11.22 तो इस बार हम 22 पर ही रुकेंगे क्योंकि हम 26 के विल्कुल लजदीक में है और 22 से हमारी संख्या कितनी जादा है चार जाद बीच में जो भी चिन है मल्टिपलाई है तो मल्टिपलाई लेलो पर यह से तो पर जामते हैं माइनस पलस की गुना चारतिया बार है लेकिन माइनस का ही होगा माइनस का ही होगा अब यहाँ पर गोर से देखिए बारे बैटे ग्यारा आया है क्या आप बेसिकली इस बात को भी नहीं जानते कि भाई जिस संख्या से हम भाग देते हैं सेस्फल क्या उससे जादे आ जाएगा नहीं आएगा यह बात हमेशा आप याद रखिए सेस्फल हमेशा हमारे भाजक से कम ही आता है बेसिक लिए आप सभी जानते हैं इस बात को तो लेकिन यहाँ पर तो हमारा जो सेस्पल आया है वो ज्यादा आ रहा है ज्यादा आरहा है बारे आरहा है तो क्या करते हैं हम ऐसी कंडिशन में क्या करना है एक बर फिर से भाग दे दीजिए 11 एकन 11 तो क्या बचा बच्चो मैंशीक से मतात एककहना है तो क्या आप responses में~? क्यों नहीं दो गए क्योंकि यह अमारा नहीं रिमेंडर है और मैंने तो आप को इसाटिंग बता दिया कि हम हमेशा फाइनलिव बीद्द है आउरीमेंडर में काइसे रिवेंडर हमारा दस हुआ ठीक है किलिया रोई बात चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकिंड आपके सामने हैं देखिए जड़ा क्वेश्चन नंबर सेकिंड भी कुछ इसी परकार से लेकिन उसमें मल्टिपलाई की जगे बच्चो पलस कचिन आया है यह जी हैं और भाग देना है नो से और इसमें हमें रिमाइंड ग्याद करना है क्या ग्याद करना है रिमाइंडर ग्याद करना दीखिए हैं फ़रक के वलं इतना हुआ एस एक स्टन में बच्चों कीам मल्टिपलाई की जगे माइस भी होता तो भी कोई फरक ने पड़ना है ठीक Whats से नो है नो से हमें करना है तो 9 से पहले हम इसको करते हैं सबस्क्राइब से चलानी है टेबिल इस प्रकार चलानी है कि बिल्कुल अपनी संख्या के नजदीक में पहुंच जाए बिल्कुल देजिग मैं नो देखे-9 त्याट फड दॉर चला जाएगा न 85 protective का फॉर चला जाएगा उसी साथS exact आप चला लीजिये विश्जाम्नि तरेसल नो सति ठरेसल और ठो तिरेसल से 23 से हमारी निस्पार हैं कितनी जाδहें पलस दोजादहें को तो पलस दो लगें यह आप अगर 10 का की दूरर बच्चो लेकिन हम पड़ते हैं 11 निन्यान में निन्यान और निन्यान में हमारा जो है ना इस संख्या के बिलकुल नजदीक है लेकि निन्यान में से सतार में हमारे कितनी कम है संख्या माइनस दो कम है कितनी कम है बच्चो माइनस दो कम है तो यह माइनस दो यहां reminder हुआ अब देखना क्या है पलस दो यहां से आया है माइनस दो यहां से आया है माइनस दो यहां से आया है ठीक है ना और डिवाइड किस से कर रहे हैं नाइन से कर रहे हैं नो से कर रहे हैं बीच में जो भी चीन है उसी के कोर्डिंग उसको सोल कीजिए अब पलस टू है माइ कुछ भी संख्या हो जब किसी संख्या सore स्टीवजब करते हैं तो हमेशा जीरोई आता है याद रहिए जा बात जीरो यही हमारा आंसर होगा और जीरोई हमारा हुगा यही हमारा फैसे च्वर है और 응 उप्र हमारा फैसे को कर लेते हैं उसिक हम इसको कर लेते हैं इस बार हम पलस पलसMI ले लेते हैं क्वेस्टन पर है आपका इसक को देख लिजे यह 65 सटन में हुआ और इसको डिवाइड करना है नाइन से चलिए जहां से इसको तो 9 ज्यादा है तो यह रिमाइंडर तो हुआ यहां से हमारा पलस टू इस प्रकार से जब इसको भाग करेंगे 97 को तो 9-10 बार टेविल चलेगा 90-90 से हमारी संख्या कितनी ज्यादा है पलस साथ देखे बीच में पलस चिन है तो पलस दो पलस साथ यह हुआ पलस के नो और नो से डिवाइड करेंगे तो नो से रिमेंडर आप अपनी सुझदा के नुसार योज कर सकते हैं बस इतना ध्यान रखना है कि जब आफ फाइनल में आंसर दोगे ना तो वह पलस का ही रिमेंडर उना चाहिए पलस के रिमेंडर के रूप में फाइनल यांसर देते हैं ठीक है आगे चलते हैं क्वेश्चन है थर से करते हो चलेंगे देखिए क्वेश्चन नंबर आप थर देखिए यह आपका क्वेश्चन नंबर थार्ड क्या है थर्ड थर्टी सेवन मुल्टिपलाई 64 मुल्टिपलाई 37 87 यह संख्याप की है यह 37 64 और 1787 इसको हमें भाग देना है बच्चो 17 और हमें बताना है कि इसमें रिमाइंडर कितना होगा रिमाइंडर बताना है चलिए देख लेजी तो मल्टिपलाई है बीच में कि मल्टिप्लाई यह बीच में उसी के अकोर्डिंग चलते हैं पहले 37 को देख लेते हैं फिर 64 को देख लेते हैं फिर 1767 को देख लेते हैं डिवाइड किसे करना है 17 करना है पहले हम सभी के लिए अलग-अलग 16 सेख पन निकालेंगे और फिर उनका सभी का मल्टिप्लाय करतेंगे जो भी चीन बीच में है पलेisa से जोड़ देते हैं माइन सथ गठाह ए तो गुणा कर देते हैं ऐसा करते हैं चलिए negative लेकिन हम बिल्कुल नजदीग जाना चाहते हैं अपनी संख्या के उसके लिए चाहिए रिमेंडर हमारा पलस आए माइनस आए कोई पर भाव नहीं पड़ेगा इस बात से ठीक है ना नो टेंशन देखे 17 दूनी 34 सत्रे त्या क्या वन अगर मुँपर जाते हैं तो बहुत जादे चले जाते हैं ठीक है ना इसके पास में पहुचेंगे 17 दूनी 34 कितना वह बच्चो 34 से यह कितनी जादे होई कितनी जादे होई देखे यहां पर देख लीजिए 37 गुणा 64 गुणा 1747 और डिवाइड करना है 17 सेंथी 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 संथी सेंथी जब इसको डिवाइड करेंगे इस संख्या को सतरे दोर नी 34 सतरे तिया वच्छा वण जाड़ हो जाओगा चोंतिस पर ही रुक जाओगे थेוכ संफ्छा पर हे रुक जाओगे कितिन जाया म्त एक है सत्रे यृष करओं कि यहीं ही डिल्यॉटेंगे सत्रेज और सलें उम्तिया और अगर से यह बढ़ूट यू़ कबं का में वक्चों चार कम है तो रिमाइंडर यहांसे वह माईनस चार ठी ना पॉजी टिवो नेगेटि वो संख्या के नजदीक पहुचिए बसक्त की तारगेट है हमारी पलस दो ज्याद है कितनी ज्याद है पलस दो ठीक है न तो पलस दो हमें यहां से रिमाइंडर मिला ठीक है जितनी बार हम टेविल पड़ रहे हैं उससे यह संख्या हमारी पलस दो ज्याद है ठीक है यह हमारे रिमाइंडर हुए दे को यहां से पलस तीन हुआ multiply a minus 4 हुआ या multiply a plus 2 हुआ और divide में को ने भाई 17 है चलिए देख लिजिए minus plus की गुना तो minus ही रहेगी 3 चोक बारे हुआ और बारे दुने कितना हुआ 24 हुआ फिर से वोई कहाणी बन गई कि 17 से जादे सेस्फल आ गया जबकि ऐसा तो कभी होता नहीं है कि भाजक से जादे हमारा सेश्फल आ जाई अगर ऐसा होता है तो हम फिर से भागदे लեते हैं नो टेंशन फिर से भागदे ली जी सत्रई इकन सत्रेchutz हुआ अंसर तुम यहां से भागदे ली जी सत्रेखन सत्रेकन हुआ कितना बचगया वाई साथ बच गया तो माइनस साथ और सैसतर है से इस फली अगया माइनस साथ से लेकिन आंसर हम हमेशा याद हैना पोजिटिव और में देंगे बीदे में पोजिटिव निकान ले के लिए जो हमारी संख्या है इसमें से हम इस संख्या को अपनी घटा देंगे और यह आ जाएगा टैन तो हमारा जो finally Remender आया है वो आया है 10 दस आया है ठीके के लिए रभा question next आगे question को देखिए gobber हमारा 4 विसके ऐसमें भी तिक एना इस बात से कोई फरक नहीं पड़ना है ठीक है पला सो माइनस हो यह मल्टिपलाई ओदेखें कुश्चन नमबर आप चार यह हमारा कुश्चन नमबर चार 304 है बाई कुश्चन नमबर चार है 3027 और फिर है 9869 और फिर मल्टिपलाई में दिया हुआ है 8 7 6 7 चलिए इसको डिवाइड करना है 5 से और इसमें हमें रिमाइंडर बताना है इसको 5 से डिवाइड करना है रिमाइंडर बताना है ठीक है ना चलिए रिमाइंडर बता देते हैं देखिए 5 के लिए तो वैसे भी आप इस पेसली जानते है कि 5 के लिए तो लास्ट में 0 होनी चाहिए या फिर 5 होना चाहिए तो हम केवल 0 को ध्यान रखते हैं ठीक है ना हम 0 बनाने की कोशिस करते हैं और उसी का कोडिंग चलते हैं जैसे देखिए लाश्ट डिजिट को देख लिए आप सेवन है और सेवन में 0 बनने के लिए 0 का मतलब वह 10 10 10 बनने के लिए कितना कम है माइनस तीन कम है तो माइनस तीन यहां से रिमाइंडर हुआ ठीक है ना यहां से रिमाइंडर माइनस तीन वाइसी परकार से यहां से देखिए नाइन है नाइन में 0 बनने के लिए एनिए कि टैन बनने के लिए कितना कमे माइनस उन यहाझस ईरी माइन रहा इसी प्रकार यहाँ पर देखे फिर से मैं वह द्युक्त है। इतना कम है माइनस 3 कम है आजाए बीच में मल्टिपलाइए माइनस 3 माइनस 1 माइनस 3 मल्टिपलाइए तो मल्टिपलाइए कर देंगे 5 से डिवाइड करना यह हमको चलिए जब माइनस फिर माइनस पलस हुआ फिर से माइनस तो माइनस ही आएगा यह स्पेसली ध्यान रखा ज चो और संख्या में कर रहे हैं तो हमेशा माइनस ही होता है ठीक है तो 3 इकन 3 हुआ और 3 तीया 9 हुआ तो यह माइनस का 9 आ गया और यह बटे 5 हो गया लेकिन असा तो होता नहीं है कि बाजक से जाद है हमारा सेस्पल आ जाए तो फिर से बाग कर लेते हैं 5 इकन 5 तो माइनस 4 आ गया और बटे 5 लेकिन निगेटिव रिमेंडर आया है निगेटिव ए आंसर पोजीटिव में देंगे उसके लिए क्या करोगे आप अपने भाजक में से इस निगेटिव रिमेंडर है उसको लैस करके तो आंसर दोगे पांच मेंस चार गटा यह एक तो हमारा यह मल्टिपलाई यह प्लस हो यह माइनस हो है इसी परकार संख्यां है ठीक है और भी संख्यां आगे तक बढ़ सकती हैं लेकिन आपको इसी परकार से करना है अब कुछ कोस्चन हमारे पावर्स वाले होते हैं घात वाल वाले ज़राँ उनको भी देख लिए देखिये कुछ क् और पूछता है कि इसमें reminder कितना होगा चलिए reminder डूंड़ना है हमको हमको reminder को डूणना है देखे ऐसे question में क्या करना है आपने आपने घात पे तो ध्यान नहीं देना है ठीक है ना इस संख्या ध्यान दीजीया और यह 68 है यह 66 है यह 68 है तो लो इस प्रकार से पढ़ यह तो Pacific ड़यर माईनस बंद यह तो एक कम हो या एक ज़्यादा अगया क्यू पावर कर लेते हैं की जब टेबिल चले तो यह तो पलसमां बचा यह माइनस इवन बचे पहले इसको देख लिते हैं जब पर पड़ रहे हैं बच्छो तो देखे देर एकन चार lot ऐचले गए हैं उपर चले गए कि तो किसे करना है onboard से देखिए मैंने अभी अभी आपको एक बात बताई थी कि यदी माइनस की पावर इवन संख्या में तो हमेशा पलस और संख्या में हैं तो हमें समय नस याद रखे जाए बात तो यह संख्या आपकी आपके कहाने 80 तो इवन शंख्या किया एक अग्या प्लस जाए Bald और ये 80 और डारेक्टर पल सकेल मैंडर आ गया अब तो हमें कुछ करने क्या आव सकता ही नहीं इसमें तो डारेक्ट आंसर दे सकते हैं तो हमारा प्षा हुआ ति के इसी प्रकार एक और लास्ट देख लिजिए क्वश्चों नमबर के बहुत सब्सक्राइब को है ah question नंबर छे आपका है लाइस्ट क्वेश्चन होगा आपका है artistic 26 26 की पावर है variety 5 और में है 25 और इसमें हमिंटर बता ना है चल decrease पताना है रिमाइंटर निकालने के लिए बच्चों रिमाइंटर निकालने के लिए पहले इस बात ध्यान देजी आप यह संख्या आपकी 26 एर यह 25 है यदि हम 25 का एक बर टेविल पढ़ते हैं तो पलस वन एक्स्ट्रा है अमारी संख्या ठीक है ना तो यहां पर तो सीधी हो जाएगा जब हम डिवाइड करेंगे तो 25 गन 25 तो हमारी संख्या कितनी जादे है पलस वन और जब पलस वन की पावार रखेंगे और डिवाइड में हमारा 25 है तो जब पलस वन की पावर अब पलस वन है पावर कितनी भी कर लिजिए पलस की तो आप कितनी बार मिल्टी कर लिजिए पलस तो पलस ही रहता है तो पलस वन ही रहेगा और इसमें आपने कुछ भी नहीं करना है क्योंकि reminder हमारा डारेक्टरी पलस वाला आया है तो आंसर आपका होगा reminder one reminder one ठीक है ये ते आपके कुछ आज घात वाले भी है question और simple question आज आपको हमने basic question पढ़ाए हैं सेस्पल परमे से संबंदित ठीक है आगे वीडियो हमारी देखते रहें क्योंकि वीडियों में हम आपको reminder से संबंदित बड़ी-बड़ी घात वाले question भी लाने वाले हैं ठीक है ना कुछ